Hello dear, कैसे हैं आप लोग? कोई भी नमबर, 0 छोड़ कर, कोई भी नमबर उसका 0th power जो है, वो 1 होता है जैसे कि 2 to the power 0 is 1, 3 to the power 0 is 1, 4 to the power 0 is 1 So कोई भी नमबर to the power 0 वो 1 के बराबर होता है पर ऐसा क्यूं होता है? चलिए इसे हम simple example से और एक graph जैसा कुछ बना के हम pattern ढूंडते हुए चलिए इसका जवाब ढूंडते हैं यहाँ पर यह जो horizontal axis है, जिसे normally हम x axis कहते हैं उस x axis में n का values लिखा हुआ है, 1, 2, 3, 4, 4 तो है नहीं और यह जो vertical axis है, जिसे मैंने draw नहीं किया है, पूरी तरह से जरूरत नहीं है यह जो vertical axis है, यह vertical axis indicate करेगा x to the power n अभी समझ में आ जाएगा, यहाँ पर मैं क्या कहना चाहता हूँ let us say, let us say, पहले, सबसे पहले हमने x का value 2 assume किया कि x का value 2 होगा, तो हमें किस तरह का pattern मिलेगा power series में तो यहाँ पर x का value अगर 2 होगा, तो आप बताइए, x to the power n को हमें यहाँ पर plot करना है, इस axis में, और अभी n का value 1 है n का value 1 है, तो 2 to the power n क्या होगा, that means 2 to the power 1 क्या होगा 2 to the power 1 is 2, 2 to the power 1 is 2, so उस 2 को हमने यहाँ पर plot कर लिया चलिए, यह 2, यह जो है, यह indicate कर रहा है, जितना height है, वो उतना number को indicate करेगा अब यह तो 2 to the power 1 होगया, that is equal to 2, अब 2 to the power 2 क्या होगा 2 to the power 2, 2 into 2 is 4, so 2 to the power 2 is 4, चलिए, कोच्छे यहाँ पर, यहाँ पर हमने उसे plot कर लिया that is 4, और 2 to the power 3 क्या होगा, 2 into 2 into 2, वो होगया 8, so 2 to the power 3 is 8 8, I think आपको दिख रहा है, 2 to the power 4 is, 2 to the power 3 is 8 now, यहाँ पर हम एक pattern ढूणने की कोशिश करेंगे, इसे थोड़ा समय नीचे कर दू, वरना linear सा दिख रहा है यह होगया यहाँ पर, ऐसे यह काब उपर की तरफ चाहेगा अब यहाँ पर एक pattern ढूणने की हम कोशिश करेंगे, जिससे की हम अंदाजा लगा सकते हैं की 2 to the power 0 कितना हो सकता है, वेल, चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर numbers जो है, जैसे ही हम एक-एक step आगे बढ़ रहे हैं, 2 to the power 1 से 2 to the power 2 जा रहे हैं तो number double हो गया, 2 से 4 हो गया, अब 2 to the power 2 से 2 to the power 3 जाते हुए number double हो गया अब आप वापस आईए, आप पीछे आएंगे 2 to the power 3, 8, 2 to the power 2, 2 से divide करते हैं 4, 2 to the power 1, 2 से divide करते हो गया 2 अब 2 to the power 0, एक step पीछे आईए तो आपको क्या करना होगा, 2 से divide, 2 से divide, 2 से divide तो आपको अगर pattern लेना है यहाँ पर, तो यहाँ पर 2 से divide हम करेंगे, and that will be equal to 1 और यह चीज़ आप किसी भी number के साथ कर सकते हैं, अगर आप 3 के साथ करते हैं, तो 3 to the power 1 is 3, 3 to the power 2 is 9, and 3 to the power 3 is 27 तो जब आप पीछे आते, 3 से divide करते हुए आते, 27 से 3 से divide करते 9 आता, फिर 3 से divide करते 3 आता, फिर एक step जासे ही आप पीछे आते, वैसे ही आपको 3 से divide करना होता, और आपको यहाँ 1 ही मिलता, तो एक pattern, एक mathematical pattern आपको तभी मिल सकता है, जब वो number to the power 0 is equal to 1 हो, आपको simple pattern दिख फिर double करते 4, फिर double करते 8, तो 2 का power series बनाने के लिए हम अगर यहाँ से शुरू होते हैं 1 से, तो हर step में हमें 2 से multiply करते हुए जाना होगा, पीछे आएंगे तो 2 से divide करते हुए आना होगा, अब अगर एक step और पीछे जाते हैं, चलिए कुछ extra चीज हो जाए, एक step अगर पी यहाँ पर मिलेगा 1 half, यह क्या है, यह है 2 to the power negative 1, इसे हम कैसे लिखते हैं, इसे लिखते है 1 divided by 2 to the power 1, that is equal to half, तो यहाँ पर हमें half मिला, और एक step अगर आप पीछे जाएंगे, तो फिर से इसे half करना होगा, तो यह हो जाएगा 1 fourth, वैसे हम 2 to the power negative 2 को ऐसे लिखते हैं, 1 divided by 2 2 to the power 2, that is equal to 1 fourth, so, आपको देखें, एक सुन्दर सा पैटर्न मिल रहा है, आप इस तरह से 2 से multiply करें, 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 यह 2 का power series चलता जाएगा, मेरा question आप से अभी यह है, आपको जवाब देना होगा, आप दे सकते हैं, नहीं में दे सकते हैं, आप जवाब देजिए, कि यह जो power series में हम पीछे की तरफ जाते जा रहा है, पीछे की तरफ जाते जा रहा है, वो नमबर छोटा होते जा रहा, आधा होते जा रहा, आधा होते जा रहा, आधा होते जा रहा, फिर एक स्टेप आधा, फिर उसका आधा, उसका आधा, उसका क्या हम कभी भी जीरो पहुँच सकते हैं मतलब two to the power something is equal to zero वो something एक number होना चाहिए exactly कहा पर जाके ये zero होगा क्या ऐसा कोई number finite number finite negative number possible है कि हम कह सकते हैं कि two to the power negative that negative that number is equal to zero क्या ये zero हो सकता है किसी चीज़ को आधा करें फिर उसका आधा फिर उसका आधा फिर उसका आधा फिर उसका आधा कितना step में जाके वो zero होगा so ये मेरा question है आप लोग जवाब दीजिए comment section में जरूर से जवाब दीजिएगा अगर मुझे लगा कि हाँ आप लोग इस video के साथ बने हैं और आप लोग भी interested हैं इन चीजों पे तो मैं फिर तो फिर तो फिर मै अगले वीडियो में आप के साथ ये ज़रूर discuss करना चाहूंगा कि 2 to the power half that is equal to square root of 2 ऐसा क्यों होता है एनी नंबर x to the power half is equal to square root of x क्यों होता है तो आप जो सवाल पूछा मैंने आप कोशिश किजिएगा उसे सूचने का ऐसा नहीं कि आपको जवाब पता है आपने type कर दिया आप किसी finite negative number में जाके वो 0 हो सकता है या नहीं और इसका क्या possibility आप निकाल सकते हैं क्या ये कैसे हो सकता है किस logic से आप इस statement तक पहुँच सकते हैं अगर आपके पास जवाब है तो ज़रूर लिखिएगा आपको अगर ये वीडियो चाहिए तो भी ज़रूर लिखिएगा मैं कोशिश करूँगा जल्द जल्द इस topic को cover करने का मैं देखूँगा ये भी कि आप लोग को कितना interest है तो जल्द मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें good bye